महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर भारतीय जनता पार्टी की नई दिल्ली पूर्व महिला मोर्चा अध्यक्ष राधा महतो ने एक अनोखे ही अंदाज में महाशिवरात्रि मनाई। आपको बताते चले कि राधा महतो हर बार महाशिवरात्रि को अलग ही अंदाज में मनाती है। वह सुबह से ही सपेरे वाले को अपने घर पर बुला लेती है और उसके बाद नागराज को स्नान करवाती है और कुमकुम का तिलक करके आरती उतारती है। उसके बाद अपने हाथों से नागराज को दूध पिलाकर आशीर्वाद लेती है और सपेरे को दान दक्षिणा भेंट स्वरूप देकर विदाई देती है। जब राधा महतो से हमारे संवाददाता ने बात की तो उन्होंने बताया कि मैं भोलेनाथ की बहुत बड़ी भक्त हूँ और हर साल भोलेनाथ के श्रृंगार स्वरूप नागराज को अपने घर बुलाकर उनकी पूजा करके मुझे बहुत खुशी महसूस होती है। वहीं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की प्रशंसा करते हुए कहा कि हमारे देश में हिंदुत्व खत्म सा हो गया था, लोग अपने धर्म के प्रति जागरूक नहीं थे। आज प्रधानमंत्री जी के द्वारा श्री राम मंदिर का शिलान्यास करने के बाद देश के सभी नेताओं और विपक्ष में बैठे सभी नेता भी राम नाम का जाप करने लगे। यहाँ तक कि बंगाल में बैठी ममता दीदी भी राम नाम का जाप कर रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल के बोल बदल गए हैं। वह कहते थे, मैं हनुमान भक्त हूँ। आज विधानसभा में स्पीकर महोदय के सामने वह भी राम नाम का जाप करने लगी है। देश में फिर से राष्ट्रवाद और राम भक्ति दिखने लगी है।
हम तैयारी इस तरीके से करते हैं कि हम अपने घर पे ये नाग देवता को बुलाती हूँ मैं हर साल और हर साल उनको दूध गंगा जल से स्नान करा के उनकी पूजा अर्चना करके, आरती वगैरह करके उनको दान दक्षिणा दे के उनको विदा करते हैं। और आज सुबह हमने व्रत रखा है, सारा दिन व्रत रहेगा। रात को हम सभी लोग डिफेंस कॉलोनी के रोड, मेन रोड पे आर्य समाज मंदिर के बराबर में एक बहुत बड़ा सा मंदिर है। बहुत लोग वहाँ पर श्रद्धालु अपने पूजा पाठ वहाँ करते हैं। पूरी रात शिव जी की आराधना चलती है और दूसरे दिन हम आकर के शिव जी की यहाँ अपने घर के अंदर जोत बत्ती करके हम लोग भोजन वगैरह करा के लोगों को, उसके बाद में हम लोग स्वयं भोजन जब हम इस व्रत को खोलते हैं और इसका यही तभी ये जो शिवरात्रि का व्रत है तभी पूरा भी होता है। रात्रि का मतलब रात्रि के अंदर सोना नहीं है, जाग करके शिव जी की आराधना करनी है।
बीसीएन न्यूज के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।